नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सिद्धांत, Olympic Study में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे आप सभी लोग? दोस्तों, कल 25 OCTUBER को आप लोग आयोग पहुंचना सुनिश्चित करें। अभी तक आपने जिस तरह से टेलीग्राम चैनल पर, यूट्यूब चैनल पर, व्हाट्सएप ग्रुप में, हर जगह पे आपने जिस तरह से इसका प्रचार प्रसार किया कि भाई 25 OCTUBER को आयोग पे चलना है, धरना प्रदर्शन है, अपनी मांग वहाँ पे रखनी है, इसी सिलसिले में, इसी एनर्जी के साथ में आप वहाँ पे पहुँचिए भी। ऐसा ना हो कि सिर्फ आप प्रोपोगंडा फैला रहे हो कि भाई हाँ ठीक है चलो चलो चलो, और दूसरे के कंधे पे बंदूक रख के सोच रहे हो कि घोड़ा दबा दें। ऐसा ना हो, आप खुद वहाँ पे पहुँचने की कोशिश कीजिएगा। तीन से चार दिन आप लोगों की जो एनर्जी देखने को मिली है, जिस तरह से आप लोग तत्पर होकर हर जगह पे ये लिख रहे हैं, ये कह रहे हैं, लोगों से आवेदन कर रहे हैं कि भाई सब लोग पहुंचो, मैं उम्मीद करता हूं इस बार 25 OCTUBER को लगभग दो से तीन हज़ार छात्र वहां पे पहुंचेंगे। इससे ज़्यादा ना हो तो ताजुब है। कई सारी कोचिंग संस्थाओं के टीचर्स भी वहां पे पहुंच रहे हैं, बहुत सारे लोग वहां पे आ रहे हैं जो इस बार धरना प्रदर्शन को एक बहुत बड़ा स्वरूप देने वाले हैं। अब की बार आर पार करना है। इस बार आश्वासन नहीं चाहिए, इस बार हमें निश्चित तौर पे डेट चाहिए। ऐसा ना हो कि फिर से एक आश्वासन मिले कि चलो ठीक है दिसंबर माह में युद्ध स्तर पे, ऐसा हमें कुछ नहीं चाहिए। हमें एक लिखित निश्चित डेट चाहिए, ठीक है, ऐसे लिख के, और ये नहीं कोई कर्मचारी भी दे दे रहा है लिख के, नहीं, हमें सचिव, अध्यक्ष या किसी जिम्मेदार पर्सन से वहाँ पे लिखित में चाहिए कि भाई इस डेट को इस हफ्ते में, इस महीने में एग्ज़ाम डेट हमें होना है, VPO का या फिर अन्य एग्ज़ाम्स का, जो भी यहाँ पे मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। देखिए, एक एप्लीकेशन मेरे पास आया है टेलीग्राम ग्रुप में, बहुत ही महत्वपूर्ण एप्लीकेशन है और बहुत ही सरल भाषा में यहाँ पे सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। इस एप्लीकेशन को आप सभी लोग डाउनलोड कर लीजिए और इसको प्रिंट आउट करा लीजिए, और कल आप लोग दो पन्ने का ये एप्लीकेशन फॉर्म है, इसको प्रिंट आउट करा के आयोग पर पहुंचिए। इसके अलावा आपके हाथ में पोस्टर्स होने चाहिए, खाली हाथ कोई नहीं जाएगा। आपके हाथ में पोस्टर्स होने चाहिए, एप्लीकेशंस होने चाहिए, या कुछ जिससे आप वहाँ पे संकेत दे सकें कि भाई हमारी कुछ मांग है और उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। एप्लीकेशन को मैं पढ़ने की कोशिश करता हूँ। देखिए, सेवा में श्रीमान अध्यक्ष महोदय, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग LUCKNOW। विषय क्या है? पैट 2022 तथा 23 के आधार पर जारी की गई 20 से ज़्यादा लंबित परीक्षाओं की परीक्षा तिथि तथा परीक्षा कैलेंडर जारी करने के संदर्भ में ये एप्लीकेशन का विषय है। महोदय, सादर निवेदन है, पैट 2022 तथा 23 के आधार पर अब तक 20 से ज़्यादा परीक्षाओं के नोटिफिकेशन जारी हो चुके हैं। इनमें से कई परीक्षाओं के नोटिफिकेशन को आए हुए डेढ़ वर्ष से भी ज़्यादा समय हो चुका है। डेढ़ वर्ष क्या, लगभग लगभग दो वर्ष पूरे होने वाले हैं।
बहुत सी परीक्षाओं के सिलेबस तथा शॉर्ट लिस्टिंग भी हो चुकी है। नोटिफिकेशन आते ही सभी अभ्यर्थी इन परीक्षाओं की तैयारी में लग चुके थे, परंतु इतना समय बीत जाने के बाद कोई भी तिथि नहीं दी गई और न ही कोई परीक्षा कैलेंडर जारी किया जा रहा है। हर बार आयोग के द्वारा अगले महीने परीक्षा होगी, अगले महीने परीक्षा होगी करके डेढ़ वर्ष से ऊपर का समय लिया जा चुका है। इस अनिश्चितता के माहौल में अधिकांश छात्र मानसिक रूप से प्रताड़ित और अवसादग्रस्त हो रहे हैं। महोदय, इस आयोग के तहत कराई जाने वाली परीक्षा के अधिकांश अभ्यर्थी बहुत ही गरीब परिवार से आते हैं तथा उनके परिवार को एक माह के खर्च की व्यवस्था करने में भी काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। फिर इस तरह से आयोग के द्वारा हर एक परीक्षा की संपूर्ण प्रक्रिया पूरी करने में तीन से चार वर्ष लगाया जाना सभी गरीब अभ्यर्थियों तथा उनके परिवार पर किसी अत्याचार से कम नहीं है। किसी भी परीक्षा की तिथि पर पहले जारी ना करना, अचानक से तिथि जारी कर देना अभ्यर्थियों पर अत्याचार करने जैसा है, जबकि हम सभी युवा अपने राज्य की सेवा में आकर इसके विकास में अपना अधिकतम योगदान देने के लिए वर्षों से तैयारी कर रहे हैं। महोदय, नीचे हम कुछ परीक्षाओं का जिक्र करना चाहते हैं जिनके नोटिफिकेशन की तारीख तथा दिन के माध्यम से आपका ध्यान हम आकर्षित करना चाहते हैं कि सभी अभ्यर्थी कितने दिनों से इन परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं और अब तक इनकी परीक्षा तिथि का कोई अता पता नहीं है। यहाँ पे कुछ लिस्ट दिया गया है, आप देख सकते हैं। दस महत्वपूर्ण परीक्षाओं के लिस्ट यहाँ पे लिख रखे हैं। ग्राम पंचायत अधिकारी 521 दिन के बाद भी अभी तक परीक्षा की तिथि नहीं आई है, लगभग लगभग दो वर्ष पूरे होने को है। एक्सरे टेक्नीशियन चार सौ अट्ठानवे दिन हो गया, अभी तक इसका एग्जाम डेट नहीं आया है। Dental hygienist, enforcement constable, auditor, eye test officer, कनिष्ठ सहायक, स्टेनोग्राफर, नक्श नवीस, मानचित्रक और जूनियर असिस्टेंट, जिसका रिजल्ट आ गया है लेकिन टाइपिंग का डेट अभी तक नहीं आया है। इसके साथ ही पेट 2023 से अभी कोई परीक्षा की शुरुआत नहीं हुई है। लगभग 11 विज्ञापन आ चुके हैं, 11 नोटिफिकेशन आ चुका है, लेकिन अभी एग्जाम के बारे में कोई सूचना नहीं है। जब 22 का सूचना नहीं है तो 23 का तो भूल ही जाइए। यहाँ तक कि अभी पेट 2024 को जो परीक्षा होनी है वो भी अभी तक नहीं हुआ, उसका भी कुछ पता नहीं है। तो फिलहाल इसके बारे में हम यहाँ पे चर्चा नहीं करते हैं। महोदय, हम आपको अवगत कराना चाहते हैं कि उक्त परीक्षा की तिथि के संबंध में समय-समय पर हम लोग आयोग आते रहे हैं तथा आयोग के द्वारा बार-बार एक या दो माह में परीक्षा तिथि जारी करने का आश्वासन दिया जाता रहा है, परंतु अब इतना ज़्यादा समय निकल गया है कि सभी अभ्यर्थी मानसिक अवसाद का शिकार हो चुके हैं और वह आंदोलन करने पर मजबूर हुए हैं। महोदय, हमारी आयोग से कुछ जायज़ मांगे हैं जो कि उत्तर प्रदेश के सभी अभ्यर्थियों का अधिकार भी है। आयोग अब यहाँ पे कुछ मांगे जो जो आपकी मांगे होनी चाहिए जब आप जाएंगे कल तो ये आपकी मांगे वहाँ पे होनी चाहिए। आयोग सभी लंबित परीक्षाओं के लिए एक परीक्षा कैलेंडर जारी करे जिसमें परीक्षा तिथि, रिजल्ट की तिथि, दस्तावेज परीक्षण की तिथि यानी कि डीवी तथा अंतिम रिजल्ट देने की तिथि दर्ज हो और उसका पूर्णतया पालन हो। ऐसा ना हो कि कैलेंडर की तरह फिर से आप यहाँ पे जारी कर दो और पालन ना करो। जारी करने का कोई मतलब नहीं अगर आप उसको फॉलो नहीं कर रहे हो। तो इन सब की तिथि जारी करने के साथ में उसका पूर्णतया पालन हो, ये लिखित हमें वहाँ से मिलना चाहिए। किसी भी आगामी परीक्षा की पूरी प्रक्रिया नोटिफिकेशन जारी होने के नौ माह में कराई जाए। नोटिफिकेशन जारी होने के नौ माह के अंदर कंप्लीट प्रोसेस कराया जा सकता है। ये बहुत ही आसान है, इसमें कोई एक दो राय नहीं है। नौ माह में सारी प्रक्रिया संपादित हो सकती है। बैंक के एग्जाम हो सकते हैं, यूपीपीसीएस के एग्जाम हो सकते हैं, यूपीएससी के एग्जाम हो सकते हैं, तो ये एग्जाम क्यों नहीं हो सकता है? नौ माह में ये भर्ती प्रक्रिया पूर्ण कराई जानी चाहिए। तीसरा पॉइंट है, किसी भी परीक्षा के लिए योग्यता स्पष्ट रूप से नोटिफिकेशन में दर्ज हो। जैसा कि आपको पता है वन दरोगा के एग्जाम में क्या हुआ है, वन दरोगा के एग्जाम में योग्यता को लेके, एलिजिबिलिटी को लेके बच्चे इतना ज़्यादा कंफ्यूज थे। बहुत सारे बच्चे तो फॉर्म ही नहीं फिल किए, बहुत सारे बच्चे जो फॉर्म फिल किए उनके ऊपर प्रश्न चिन्ह उठ गया कि भाई आप एलिजिबल नहीं हैं, और बहुत सारे बच्चों को जिनको ज्वाइनिंग लेटर मिल गया है उनके ज्वाइनिंग लेटर में प्रोविजनल लिख के आया हुआ है। तो एलिजिबिलिटी स्पष्ट हो ताकि भाई वही बच्चा फॉर्म फिल करे जो वहाँ पे योग्य हो और जाके एग्जाम दे और ज्वाइनिंग के समय उसको दिक्कत ना हो। किसी भी परीक्षा के लिए योग्यता स्पष्ट होनी चाहिए। इसके बाद में किसी भी परीक्षा के अंतिम परिणाम के साथ सभी अभ्यर्थियों के स्कोर कार्ड जारी किए जाएं तथा एक वेटिंग लिस्ट भी जारी की जाए। वेटिंग लिस्ट जारी करना दोस्तों बहुत ज़रूरी है। अभी आपने देखा होगा कि लेखपाल की परीक्षा में हज़ारों पद खाली रह गए। उन हज़ारों पद जो खाली रह गए उन पे जो वेटिंग लिस्ट के छात्र थे उनको शामिल किया जा सकता था, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। जब वेटिंग लिस्ट ही नहीं आया तो शामिल करने की बात ही नहीं है। तो जो हज़ारों पद खाली रह जाते हैं, ये प्रक्रिया बहुत ही गलत है। इस तरह से एग्जाम नहीं होने चाहिए। जितने पद एग्जाम, जितने पद पर फॉर्म निकल रहे हैं, जितने पदों के लिए फॉर्म निकल रहे हैं, उन सारे पदों को फिल किया जाना चाहिए। अगर कोई छात्र डीवी कराने के बाद में, ज्वाइनिंग लेटर मिलने के बाद में ज्वाइन नहीं कर रहा है, तो उसको हटा के जो वेटिंग लिस्ट के बच्चे हैं उनको ज़रूर शामिल करना चाहिए। ये प्रक्रिया के अंतर्गत आना चाहिए। पांचवा पॉइंट है, माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा दो महीने पहले से बार बार अगले छः महीने में चालीस हज़ार से पद जो नियुक्तियां देने की बात हो रही है। आपने देखा होगा कि दैनिक जागरण में, हिंदुस्तान में हर हफ्ते, हर दसवें दिन में ये निकाला जाता है कि भाई चालीस हज़ार से ज़्यादा पदों पर वैकेंसी आने वाली है। अब वो वैकेंसी कब आने वाली है, उसका एग्जाम कब होगा, कुछ अता पता इसका नहीं है। ठीक है, तो उसी के बारे में यहाँ पे जिक्र हो रहा है कि अगले छः महीने में चालीस हज़ार से भी ज़्यादा नई नियुक्तियाँ देने की बात जो की जा रही है, नियुक्तियाँ आयोग के माध्यम से होनी है तथा आयोग के द्वारा पिछले दो महीने में इस पर अभी कोई कार्य नहीं हुआ है। हमारा अनुरोध है कि हमारा अनुरोध आयोग मुख्यमंत्री के जो द्वारा वादों को, मतलब जो ये वादा किया जा रहा है, इसको पूरा किया जाए।
छठा पॉइंट है, आयोग का रवैया छात्रों के प्रति परिवार के अभिभावक के रूप में हो तथा आयोग को छात्रों उनके परिवार के संघर्षों के प्रति सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार करना चाहिए। अब ये तो आप भूल ही जाओ, ठीक है, कि वो आपके अभिभावक की तरह काम करेंगे, आपके गार्जियन की तरह काम करेंगे, वो तो आप देख ही रहे हो, ये तो आप भूल जाओ। वो अपना काम कर दें वही बहुत बड़ी बात है, अपनी ही जिम्मेदारी वो निभा लें वही बड़ी बात है। आपके अभिभावक ना बने वो तो अपनी जिम्मेदारी निपटा लें, ठीक है। ये सारी चीज़ें वहाँ पर आपको कहनी है, अपनी बात मनवानी है। अंत में महोदय, उपर्युक्त वर्णित सभी शब्द हम सभी अभ्यर्थियों की पीड़ाओं का एकमात्र अंश भर है। परीक्षा में सफल होना या ना होना या तो बाद की बात है, यहाँ तो कोई परीक्षा ही नहीं हो रही है। अतः आपसे निवेदन है कि हमारे सभी मांगों को अतिशीघ्र पूरा किया जाए। अब हमें सिर्फ आश्वासन ना दिया जाए तो अति कृपा होगी। वही बात मैं बार बार कह रहा हूँ कि आश्वासन नहीं चाहिए इस बार, आश्वासन तो हर महीने मिलता है। कुछ बच्चे हमेशा जाते हैं, उनको हमेशा आश्वासन के नाम पे कुछ ना कुछ दे दिया जाता है, ठीक है, चूरन दे दिया जाता है। लेकिन इस बार हमें आश्वासन नहीं चाहिए, हमें गारंटी चाहिए, हमें लिखित चाहिए, वो भी कर्मचारी के माध्यम से नहीं, कोई अध्यक्ष महोदय हो, कोई वहाँ पे जिम्मेदार व्यक्ति हो, ठीक है, उनके माध्यम से हमें लिखित में चाहिए कि भाई ठीक है, इस हफ्ते में इस डेट को या इस डेट या इस हफ्ते में ना दे पाए तो एटलीस्ट ये बोल दे कि इस महीने में आपका एग्जाम होने वाला है, ठीक है। और इतने सारे जो लंबित परीक्षाएं हैं इन सभी का डेट जारी करें, कैलेंडर जारी करें और जो चीज़ें यहाँ पे मांगी गई हैं उसका पूर्ण पालन हो, यही हमारा उद्देश्य रहना चाहिए। कल आप जब जाएंगे तो आपके अंदर एनर्जी की कमी नहीं होनी चाहिए, आप अपना ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे खड़े होना है, लंबे समय तक खड़े होना है। बहुत लोग पहली बार जा रहे होंगे तो वहाँ पे जब लंबे समय तक खड़ा होना होता है तो आपको कुछ खाने पीने का सामान अपने साथ लेते जाना है, पानी वगैरह पीते रहिएगा, लंबा टिकना पड़ सकता है वहाँ पे, ऐसे नहीं कि एक घंटे में काम हो जाएगा, मे बी आपको लंबा खड़ा होना पड़े। और एक बात मैं कहना चाहता हूँ कि अगर 25 OCTUBER को कुछ ऐसा हुआ कि मांग पूरी नहीं हो रही है तो इस जो ये जो DHARNA PRADARSHAN है इसको विस्तारित भी किया जाएगा। ऐसे नहीं कि 25 OCTUBER को डेट नहीं मिला, सचिव साहब आए ही नहीं, एक आश्वासन मिल गया, नहीं। अगर ऐसा कुछ होता है तो हमें इसको विस्तारित करना पड़ेगा, हमें 26 27 कुछ ना कुछ डेट फाइनल करके उसको विस्तारित रूप से उसको बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। ऐसी स्थिति में मैं भी वहाँ पे पहुँच सकता हूँ। कल के डेट में थोड़ा सा मुझे यहाँ पे दिक्कत है, कल के डेट में मैं स्पष्ट नहीं बोल पाऊंगा कि मैं पहुंच पाऊंगा नहीं पहुंच पाऊंगा, लेकिन हाँ अगर 26 को ऐसा कुछ होता है तो 26 को तो मैं खाली हूं, 26 को मैं आराम से पहुंच जाऊंगा। बाकी दोस्तों मैं आप लोगों से कहना चाहता हूं कि आप लोग अभी तक जितना मेहनत किए हैं इसको सर्कुलेट करने में, इन बातों को सर्कुलेट करने में, टेलीग्राम ग्रुप में, यहाँ वहाँ, ये आपकी खुद की लड़ाई है। ऐसे नहीं कि आप किसी पे डिपेंड रहो, आप नहीं आ रहे हो तो मैं क्यों आऊँगा। और एक बात और, जिन बच्चों की एज अभी कम है, मतलब जैसे एज मैं कहता हूँ किसी की 22 है 23 है, तो वो बच्चा ये ना सोचे कि भाई मेरी क्या है, अभी तो मेरे पास बहुत टाइम है। जिनको बहुत ज़रूरी है इस नौकरी की वो जाके DHARNA PRADARSHAN में भाग लें। तो याद रखना, वो बच्चे जो जिनकी एज ज़्यादा हो गई है वो भी कभी आपकी ही एज में थे, वो भी शायद यही सोच लिए होंगे कि ठीक है मैं क्यों जाऊं, जिनकी एज ज़्यादा है वो जाएंगे। तो ऐसे ऐसे करके नहीं चलना है। अगर आज वो जा रहे हैं, अगर आप आज जा रहे हो, अगर परीक्षा होती है तो उस परीक्षा में आप भी बैठने को पाओगे। और आज आप सिलेक्शन ले लेते हो, आज आप यहाँ पे नौकरी पा जाते हो, तो फिर आपके एज ज़्यादा होने की चांसेस ही नहीं आएंगे, मतलब वो आएगा ही नहीं, फिर आप अपने जीवन में परेशानी नहीं होंगे, आपका सिलेक्शन कम उम्र में ही हो जाएगा। तो आपको भी जाना है, ऐसे नहीं कि जिनको बहुत ज़रूरत है वही जाएँ, नहीं, सारे के सारे बच्चे जाएँ। और एक बात मैं कहना चाहता हूँ, देखिए फ्रेंड्स तो सभी लोगों ने बनाए होंगे, दोस्त दोस्त तो सभी लोगों ने बनाए होंगे, यहाँ पे आपके दोस्ती की असली परीक्षा होनी है। आपके जो भी दोस्त हैं, चाहे वो UPSSSC exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, अगर वो LUCKNOW के रहने वाले हैं या LUCKNOW में क्वार्टर लेके रह रहे हैं, रूम लेके रह रहे हैं, या LUCKNOW के आसपास के हैं, जैसे बाराबंकी हो गया, फैजाबाद हो गया, अयोध्या, ठीक है, इसके बाद में आपका उन्नाव जिला हो गया, सीतापुर हो गया, अगर ये बाराबंकी हो गया, अगर आप लोग इस क्षेत्र के रहने वाले हैं, आपको कोई दोस्त है तो उसको लेके आप ज़रूर पहुंचिए वहाँ पे। संख्या बल आपकी एकता को दिखाता है, ठीक है। अगर वो नहीं पहुंच रहा है तो काहे की दोस्ती, खाने पीने की दोस्ती, यारी दोस्ती क्या है, मतलब आज आपको पता है कि आने वाले टाइम में जब असली ज़िंदगी जीनी होती है तो उस टाइम पे कोई दोस्त जैसा रह नहीं जाता है। तो आज आपकी दोस्ती की भी परीक्षा है। अगर आपका दोस्त आपके साथ में आपकी सिचुएशन में नहीं जा रहा है, नहीं साथ खड़ा हो रहा है, तो उसकी दोस्ती की क्या वैल्यू है, आप ज़रा सोच के बताइए। तो आप अपने दोस्त से ज़रूर कहना कि भाई चलो साथ में हमारे, हम लोग बहुत फंसे पड़े हैं, दो तीन साल से चार साल से लगे पड़े हैं, एग्जाम्स नहीं हो रहे हैं, पिछले चार पाँच साल से तैयारी कर रहे हैं, तो इस हिसाब से आप लोग अपने दोस्तों को भी लेके जाइएगा। एक आखिरी बात मैं कहना चाहूँगा, कुछ बच्चों की तैयारी अभी तक नहीं हो पाई है। देखिए वो बच्चे हैं जिनका सिलेक्शन कभी होगा ही नहीं, मैं सच बता रहा हूँ, ये कड़वा सच है। अगर कोई बच्चा UPSSSC exam की तैयारी लंबे समय से कर रहा है, आज भी VPO के लिए वो कह रहा है कि भाई हमारा अभी तैयार नहीं है, अभी जाऊंगा तो डेट आ जाएगा, एग्जाम होने लगेगा, तो मेरी तो अभी तैयारी नहीं है। बेटा तुम्हारी तैयारी कभी हो भी नहीं सकती है, तुम कभी नहीं सेलेक्ट होगे, क्योंकि तुमको इतना टाइम मिला है, तुम अभी तक जब नहीं पढ़ पाए हो तो कोई गारंटी नहीं कि तुम एक महीने में क्या उखाड़ दोगे। तुम कभी पढ़ ही नहीं सकते हो क्योंकि तुम्हारा वो नेचर नहीं है। तुम बस अपने माँ बाप और अपने ऊपर एक बोझ हो, ठीक है। तुम जिसके साथ भी रहोगे तुम उसको बर्बाद कर दोगे, यही है तुम्हारा जीवन, ठीक है। क्योंकि तुम्हारी तैयारी कभी हो नहीं सकती है, तुम तैयारी ही करते रह जाओगे, तुम्हारा सिलेक्शन कभी होगा नहीं। मैं कहता हूँ कि आप सभी लोग जाएं, जो जिनकी तैयारी हो चुकी है वो भी जाएं, जिनकी तैयारी नहीं हो चुकी है वो भी जाएं। जो बच्चे तैयारी इसकी नहीं कर रहे हैं UPSSSC exam की, आप उनके टच में हैं तो उनको भी लेके जाएं। जितना हो सकता है उतने छात्र वहाँ पे पहुँचे, आपकी फाइनल कोशिश यही होनी चाहिए, ठीक है। तो वीडियो को बहुत लंबा नहीं करेंगे, इससे संबंधित कोई जानकारी मिलती है पुनः मैं एक वीडियो बना दूंगा। बाकी कल मैं लाइव आने की कोशिश करूंगा। इसके पहले भी वीडियो रिकॉर्ड करने की मैंने कोशिश की थी, मैं आपसे क्षमा चाहूँगा, मैंने थोड़ा सा मैं वीडियो लेट ला रहा हूँ। इसके पीछे का कारण ये है कि मैंने वीडियो रिकॉर्ड करने की कोशिश की थी, लेकिन पता नहीं क्या हो जा रहा था, मेरे मुँह से कुछ अपशब्द से निकल जा रहे थे, तो वो चीज़ें थोड़ी अमर्यादित हो जाती हैं, इसलिए फिर मैंने वीडियो को डिलीट कर दिया। मैंने डाला था लेकिन फिर फाइनली उसको मैं मैंने प्राइवेट कर दिया। दो तीन वीडियो मैंने रिकॉर्ड किया लेकिन वो चीज़ें मेरे से कंट्रोल नहीं हो रही थी, कुछ ना कुछ मेरे मुँह से ऐसे ही निकल जा रहा था, तो मैंने वीडियो को नहीं डाला। फाइनली ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, साफ शब्दों में सारी बातें आपसे कह रहा हूँ और ये वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में, अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद।